हाई गाईज इस दान फिल लाइफ और आज हम बात करने वाले हैं Bombay Dying की हमने एक साल पहले Bombay Dying की वीडियो बनाई थी उस समय स्टॉक का प्राइस था 117 रुपीज पर शेर और तब से प्राइस करेक्ट कर रहा है उस समय हमको स्टॉक ओवर वाल्यूड लग रहा था और तब से आप अगर वीडियो देखेंगे तो उसमें पताया भी है कि ओवर वाल्यूड है तब से करेक्ट करके स्टॉक आपका राइट ना इट इस ट्रेटिंग एड एटी त्री रुपीज अप्रॉक्सिमेटली कंपनी की सेल्स तो इंक्रीज कर रही है है और प्रॉफिटेबल्टी भी ठीक ठाग है और 2019 में ने काफी अच्छी एक्ट्राइडनरी प्रॉफिट दिखा है और इनका अर्णी परिशेर काफी बूस्ट कर रहा है अगर देखे तो इनकी सबसे बड़ा कंपुटेटर वेल्सपन इंडिया है और वेल्सपन भी काफी अच्छा स्टॉक है और बॉंबे डाइंग के कंपारिशन में काफी ज्यादा स्टेबल है अगर कंपरी का असेट बेस देखें तो पांचाजार इक सो आश्यार करोड ऐसेट हैं कंपनी में बॉंबे डाइंग में और कंपनी में डेट देखें तो लगवग 3400 क्रोड के आसपाथ है और अगर सेल्स देखें तो यूजली 2015 से 2019 में इसकी सेल्स ग्रोव करही है अट देरेट ओव 14 परसंट और यर्ली बेसस तो सेल्स काफी और इनका नियर्स सपोर्ट स्टॉक का अगर देखे तो 64 रुपीज पे नियर्स सपोर्ट आता है कंपनी के अनिक पर शेयर इंक्रीज तो करी है और प्राइस बैंड अगर देखें तो प्राइस भी इनका काफी फ्लक्टुएटिंग रहा है अगर 2015 में देखें तो 78 रुपीज का प्राइस था जो इंक्रीज करके 2018 में लगबग 200 रुपीज के आसपास हो गया और करेंटली 83 के रुपीज के आसपास चल रहा है स्टॉक का प्राइस नियर्स सपोर्ट सिक्टीफोर के आसपास है और करेंग लिए बंच पराइस बने के रहा है अगर आप है नियर्स नियर्स था पर अपर अपर आपको अपर अच्छा प्राइस देखने को मिल सकते है इसका resistance 145 के आजपास है जो आपको एक point मिल सकता है जहां पर आप हलकी profit booking कर सकते हैं अगर अभी जंप करते हैं stock में company का अगर PE band देखें तो company का PE band काफी fluctuating है और right now the current PE of the stock is around 1.4 company में अगर dividend yield देखें तो 1.8% की dividend company year ने और year प्रवाइड करता है और company में mutual fund और institutional holding around 5.6% की है company है अगर managing director की बात करें तो जहांगीर एन वाडिया और chairman नुलसी एन वाडिया हैं और auditors कल्यान वाले and ministry LP हैं company में current volumes और जो liquidity in the stock है वो काफी अच्छी है तो उस point of view से आपको कोई issue नहीं आएगा Bombay Dying काफी popular company है और अगर business model की बात करे जाएं तो clothing, bedsheet, bedsheet covers वगरा बहुत सारे Bombay Dying के आते हैं mainly textile और processing में है company आप हमारी दूसरी वीडियो की देख सकते हैं उसके अंदर आपको सारी details मिल जाएंगी की Bombay Dying का पूरा sector क्या है और कितने टाइम से function कर रही है So this is what I wanted to tell about Bombay Dying, soon हमारी एक वीडियो हमारी वेल्समन पे भी आने वाली है और एक वीडियो भी आजेगी जिसे की आप लोग दोनों कंपनी कंपनी कर सकते हैं So that's about it for this video, अगर आपनी Instagram पे अभी follow नहीं कर रहा हैं तो आप फॉलो कर सकते हैं At the rate FinLife, FinLife के नाम पे हमारा Instagram handle है प्लस Telegram पे भी follow कर सकते हैं And you can just like and subscribe to this video अगर आपने वास कोई comments है तो you can mention in the comment section below And description देखना ना बूलें Signing off Sidhan Girl from FinLife